हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, railway ALP new vacancy 2024 good news, notification में भी वही बातें जो मैंने आपको बताया। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने कल भी आपको यही बात बताया था, आज भी बताया था, और ऑलमोस्ट जब मैंने वीडियो अपलोड किया तभी नोटिफिकेशन भी आ गया, लगभग पौने दो दो बजे, ठीक है। तो तब से मैंने कोई वीडियो नहीं डाला था क्योंकि मैं दिन में फ्री नहीं रहता हूँ, आप लोग जानते हैं दिन में मैं नौकरी करता हूँ, फिर शाम को पढ़ाता हूँ, मतलब बहुत सारे काम रहते हैं, इसलिए यूट्यूब में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे पाता हूँ। बाकी यूट्यूबर्स तरह नहीं हूँ कि दिन भर मैं यूट्यूब पे ही लगा रहा हूँ, तो इस वजह से मैं थोड़ा लेट वीडियो ला रहा हूँ, लेकिन पूरा एनालिसिस के साथ ला रहा हूँ हमेशा की तरह, ताकि आप लोग को मतलब ज़्यादा परेशान ना होना पड़े और ज़्यादा मन में निगेटिविटी ना आए। जैसा कि माहौल कुछ यूट्यूबर्स, कुछ केवल लगभग मैक्सिमम यूट्यूबर्स हमेशा की तरह बना दिए हैं, पूरा निगेटिव माहौल बना दिए हैं कि अब आप लोग प्रोटेस्ट करो या ट्विटर कैंपेन करो, ये करो वो करो। और मैं कभी भी, आप जानते हैं, ट्विटर कैंपेन के पक्ष में नहीं रहता हूँ। यही बात मैंने आज के वीडियो में भी बोला है, कल के वीडियो में भी बोला था, ठीक। कल मैंने क्या बोला था, पदों की संख्या गलत है, ठीक है। जी हाँ फ्रेंड्स, गलत है। अभी आप कहेंगे नोटिफिकेशन में उतना ही दिख रहा है, दिख रहा है ना, बट वो अभी भी गलत है, मैं बताऊंगा कैसे। और आज मैं आपसे क्या बोला था कि आप लोग ट्विटर कैंपेन के चक्कर में मत पड़ना, नहीं तो यूट्यूबर्स आपको फिर गुमराह करके आपका टाइम वेस्ट करेंगे, जैसे पिछले चार पाँच साल से कर रहे हैं, ठीक है। तो वो लोग भी अब पूरे जोर शोर से लग गए ट्विटर कैंपेन के लिए। और बाकी जो जो बातें कही ये सब सच सामने आ ही रहा, आप देख ही रहे हैं। मैंने कल क्या कहा था कि जो शॉर्ट नोटिस आया है ये केवल एक शॉर्ट नोटिस है, ठीक है। और अगर छप्पन सौ छियानवे पोस्ट लिखा है, अगर इतने का नोटिफिकेशन आ जाता है तो भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये रेलवे है, आगे भी बहुत कुछ करेगा। और मैंने आज भी यही बात बोला कि रेलवे में वैकेंसी की कमी नहीं है, ठीक है। आप लोग मेरे दोनों वीडियोस देख सकते हैं, आज वाले या फिर कल वाले, दोनों वीडियो आपको मिल जाएगा आई बटन पे, ठीक। अब जैसे मैंने बोला था ना कल कि कुछ लोग इस नोटिस को फेक बोल रहे हैं, कुछ लोग रियल बोल रहे हैं, डिसाइड नहीं कर पा रहे। तो मैं आपको क्या बोला कि आपको इन सब चक्कर में पड़ने की ज़रूरत ही नहीं है, केवल आपको अपनी तैयारी पर फोकस करनी है। क्योंकि मैं आपको बहुत पहले ही बता रखा था कि जनवरी में आपका जो है एएलपी का नोटिफिकेशन आने वाला है। इस बात का भी प्रूफ मैं आपको दे ही चुका हूँ, बार प्रूफ देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं नवंबर से लगातार कह रहा था कि नवंबर दिसंबर में जो है आपका एएलपी का नोटिफिकेशन आने का उम्मीद नहीं है और रेलवे से कोई नोटिफिकेशन आने की उम्मीद नहीं है। रेलवे से पहला वैकेंसी लग रहा है एएलपी का आएगा और वो जनवरी में आने की उम्मीद है, ठीक है। तो जनवरी में आपका नोटिफिकेशन आ गया, यानी कि 18 को शॉर्ट नोटिस आया, 19 को पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया और 20 से ऑनलाइन होगा, ठीक है। तो ये सारी बातें हमेशा की तरह सच निकल रही हैं, बस लोगों को समझने की ज़रूरत है, ठीक है। मैं बाकी लोग तरह आप लोगों को गुमराह नहीं करता हूँ, यही मैं थोड़ा सा अलग काम करता हूँ और मैं बहुत ज़्यादा फालतू वीडियोस नहीं बनाता हूँ, ठीक है। तो वीडियो हो सकता है अगर थोड़ा सा लंबा हो जाए तो आप लोग टाइम दीजिएगा, क्योंकि आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तो फिर मेरे बात को समझ नहीं पाएंगे, तो फिर आप ब्लेम करेंगे कि तुम तो ये कहे थे, ये हो गया, वो कहे थे, वो हो गया। तो पहले आप लोग कोई भी वीडियो फ्रेंड्स पूरा देखा करें, तब ओपिनियन दिया करें, ठीक है, ओपिनियन आप लोग जो देते हैं वो बिना वीडियो देखे देते पता चल जाता है कभी कभी। जो लोग निगेटिव ओपिनियन कभी कभी दे देते हैं, मैक्सिमम पॉजिटिव ओपिनियन नहीं देते हैं, लेकिन जो लोग निगेटिव कमेंट करते हैं लगता है कि वो लोग पूरा वीडियो देखे नहीं है, समझे नहीं है। मैं आज भी यही बोला था कि आज जैसे 19 तारीख है और रेलवे में वैकेंसी कमी नहीं है, एलपी की वैकेंसी आ रही है वो तो आएगी ही, अदर वैकेंसीज भी आएंगी। कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं कि अब टेक्नीशियन की वैकेंसी नहीं आएगी, जेई की वैकेंसी नहीं आएगी, ये वैकेंसी नहीं आएगी, वो वैकेंसी नहीं आएगी, प्राइवेटाइजेशन हो गया, यही सब बोला था ना मैं उस वीडियो में। तो मैंने क्या कहा कि मतलब कि वो लोग बोल रहे हैं ऐसा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्राइवेटाइजेशन का काम शुरू से चल रहा है, आज कोई नई बात नहीं है, ठीक है। बहुत पहले से ये लोग प्राइवेटाइज कर रहे हैं कुछ हिस्से को, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पूरा रेलवे ही खत्म हो जाएगा, पूरा रेलवे ही प्राइवेटाइज हो जाएगा। ये महज ये लोग अफवाह फैला रहे हैं, केवल हाइपर क्रिएट कर रहे हैं ताकि आप लोग परेशान हो जाए। यही बात मैंने आज के वीडियो में बोला था, दिन वाले वीडियो में, ठीक। अब बात करते हैं वैकेंसी टेबल की, कैसे कि मैं कह रहा हूँ कि पदों की संख्या गलत है, क्योंकि वहाँ पे छप्पन सौ छियानवे कल के शॉर्ट नोटिस में भी लिखा था और आज के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी लिखा हुआ है। तो मैं कैसे कह रहा हूँ कि अभी भी गलत है, किस बेस पे मैं अभी भी गारंटी ले रहा हूँ कल की तरह, ठीक है, कि ये गलत है, ठीक है। अब यही बात कुछ लोग नहीं समझ पाएंगे, कहेंगे ये क्या, ये तो देख ही नहीं रहा क्या लिखा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि ये पूरा zone wise vacancy official notification मैंने लिया हुआ है, तो यहाँ पे आप देखेंगे जो अहमदाबाद जोन है डब्ल्यू आर का, ठीक है, यहाँ पे जो टोटल सीट है 238 है, ठीक है, टोटल सीट 238। आपको लगता है कि मतलब कि पिछले कुछ साल के रेलवे के इतिहास में ऐसी कोई वैकेंसी आई होगी जहाँ पे मतलब किसी भी जोन में वैकेंसी 200, 100, 300 ऐसा लगता है? कभी आया था ऐसा? ऐसा कोई वैकेंसी हमारे ख्याल से नहीं आया था, स्पेशल कैटेगरी छोड़ के, जैसे मिनिस्ट्रियल वगैरह हो गए, ये सब वैकेंसी थोड़ी कम आती हैं, ठीक, आइसोलेटेड वगैरह। <coughs> ये तो नॉर्मल वैकेंसी है ना, ये ओपन मार्केट की वैकेंसी है। और मैं आपको बता दूं कि ओपन मार्केट की वैकेंसी डिपार्टमेंटल वैकेंसी से हमेशा ज़्यादा होती है, ठीक है। तो अभी आप देख रहे हैं अहमदाबाद में 238 है, अजमेर में 228 है, बेंगलोर में आपका 473 है, भोपाल में दो जोन है, डब्ल्यू सी आर और डब्ल्यू आर 219 और पैंसठ है, ई सी ओ आर भुवनेश्वर का आपका यहाँ 280 है, और बिलासपुर के सी आर में आपका 124 है, बिलासपुर के एस ई सी आर में ग्यारह सौ बानवे। शायद मैक्सिमम वैकेंसी किसी जोन का यही है, ग्यारह सौ बानवे। अब सब लोग क्या करेंगे, यहीं टूट पड़ेंगे ये देख करके, ठीक है। ये भी ध्यान रखने वाली बात होती है अगर आप कोई फॉर्म अप्लाई करते हैं तो। अभी ग्यारह सौ बानवे दिया हुआ है, सबसे ज़्यादा यही दिख रहा है, सब लोग यहीं टूट जाएंगे, कट ऑफ इसका हाई कर देंगे। अब चंडीगढ़ एन आर देख लीजिए, जहाँ नॉर्मली वैकेंसी ज़्यादा आती है, केवल छाछठ है, 100 भी नहीं है, 200 तो दूर की बात है। फिर यहाँ चेन्नई एस आर एक सौ अड़तालीस है, गोरखपुर एन ई आर केवल तिरालीस है, ठीक है। मतलब सोचने वाली बात है। तो क्या आपको लगता है कि इतने कम पोस्ट पे कोई वैकेंसी आएगी और एग्ज़ाम हो जाएगा, ज्वाइनिंग हो जाएगा? आपको लगता है ऐसा? तो फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं, जैसा कि मैं कल भी कह रहा था पदों की संख्या गलत है, आज दोपहर में यही बात बोला हूँ, अभी मैं बोल रहा हूँ ये पदों की संख्या गलत है। अब गलत का मतलब ये नहीं मिसप्रिंट है, गलत ये है ना कि अभी ये लोग थोड़ा सा दबाव में हैं क्योंकि इलेक्शन आने वाला है, <coughs> ठीक। तो अभी क्या है, गवर्नमेंट दबाव में, इस वजह से तत्काल ही वैकेंसी दे दी है, जबकि अभी वैकेंसी पूरा क्रिएट नहीं हो पाया है। रीज़न क्या है क्रिएट नहीं हो पाया है, मैं ये भी बता दे रहा हूँ, आप पूरा सही समझिएगा, वीडियो अगर आप स्किप करेंगे तो आप ही का नुकसान होगा, ठीक है। बाकी कोर्सेज़ की बातें हैं तो मैं बता दूँ, कोर्सेज़ मैं बाकी लोगों की तरह नहीं शेयर करता हूँ, मैं भी कोर्स लाऊंगा और हमेशा ऑथेंटिक लाऊंगा, पिछले बार की तरह लाऊंगा, ताकि इस बार भी कोई भी एग्जाम हो आपको 90% क्वेश्चन डायरेक्टली मिल जाए। अब आप कहेंगे कोर्सेज मैं कहाँ से ला रहा हूँ, तो फ्रेंड्स कोर्सेज मेरे उसी ऐप पे मिलेंगे जहाँ पहले मिलते थे, टारगेट विद Vinay Nirbheek पर, ठीक है। ये आप प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउन डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दिया जाएगा। तो ऐप का क्या नाम है, टारगेट विद Vinay Nirbheek, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और इसी नाम से हमारा एक टेलीग्राम चैनल है, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसका भी कोई चार्ज आपको नहीं मिलेगा, वहाँ भी आपको बहुत सारे अपडेट्स फ्री में मिल जाते हैं, ठीक है। और बाकी ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप ही का फ़ायदा होगा, मुझे कहने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि आप देखिए मैं क्या बताने वाला हूँ, ठीक है, या क्या अभी तक बताया हूँ, हर एक बात मेरा सही निकला है और आगे भी सही निकलता रहेगा अनडाउटेडली, क्योंकि मैं तो अब खुद Railway में हूँ, पहले Railway में नहीं था तो भी इन्फॉर्मेशन देता था, बट अब खुद Railway में हूँ तो इन्फॉर्मेशन की कौन सी कमी है, ठीक है। तो मैं जो बताने वाला हूँ बिल्कुल सच बताने वाला हूँ, जो कोई नहीं बता पाएगा, ठीक है। तो मैं क्या कहा कि अभी भी जो वैकेंसी लिखा हुआ है, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में टोटल जो छप्पन सौ छियानवे वो भी गलत है, शॉर्ट नोटिस में लिखा है तो वो भी मैं गलत बता ही रहा था। तो क्यों गलत है? गलत इसलिए है फ्रेंड्स, जैसा कि मैं अभी बताया, अभी जो कुछ पुरानी वैकेंसीज हैं वो कंप्लीट नहीं हो पाई हैं, ठीक है। वो कंप्लीट ना होने की वजह से इनके पास अभी पूरा वैकेंट डेटा नहीं आया है, लेकिन वैकेंसी इन्हें निकालना था। क्यों निकालना था? क्योंकि 2024 में चुनाव है, ठीक है, 2024 में चुनाव है और मैं बोला ही था चुनाव से पहले आपको Railway में वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, इसमें कोई Doubt नहीं है, ठीक है। तो अभी पूरा डेटा नहीं मिला है, वैकेंसी निकालने का दबाव था, अभी राम मंदिर का मुद्दा चल रहा है, बाईस तारीख को प्राण प्रतिष्ठा है, तो ये भी सब देखते हुए इन्होंने वैकेंसी निकाल दिया है, ठीक। लेकिन वैकेंसी अच्छी खासी इंक्रीज़ होगी, जैसा कि मैं पहले बताया था, कल भी बताया था, आज भी और अभी बता रहा हूँ, वैकेंसी इंक्रीज़ होगी, क्योंकि जो पुराने वेटिंग वाले क्लियर होंगे ना, तो आपका ये वैकेंसी जो है अच्छा इंक्रीज़ कर जाएगा। यानी अभी आपको छप्पन सौ दिख रहा है तो कम से कम भी आपका ये वैकेंसी जाएगा तो पंद्रह हज़ार तक जाएगा, ठीक है, कम से कम भी जाएगा तो पंद्रह हज़ार, वो भी केवल एएलपी का। अब जैसे कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं टेक्नीशियन की वैकेंसी नहीं आएगी, तो फ्रेंड्स टेक्नीशियन की भी वैकेंसी आएगी, इसमें कोई Doubt नहीं है। जेई की भी वैकेंसी आएगी, इसमें कोई Doubt नहीं। कुछ लोग कमेंट बॉक्स पूछ रहे थे कि आप अगर कंफर्म कर दो जेई की आएगी नहीं आएगी, क्योंकि आप जो बोलते सही होता है, तो भाई सही होता है तो मैं सही इन्फॉर्मेशन तभी सही होता है, तो अभी सही बोल रहा हूँ। जेई की वैकेंसी आएगी, टेक्नीशियन की भी वैकेंसी आएगी, और एएलपी की जो वैकेंसी है ये भी इतनी नहीं रहेगी। और आप लोग किसी ट्विटर कैंपेन के चक्कर में मत पड़ना, ठीक है। ये वैकेंसी बढ़ने वाली है, हंड्रेड परसेंट श्योर बढ़ने वाली है। मैं कल भी कह रहा था, आज भी कह रहा हूँ, गारंटी के साथ कह रहा हूँ, वैकेंसी कम से कम भी होगी तो पंद्रह हज़ार तक होगी, ठीक है। पंद्रह हज़ार वैकेंसी कम नहीं होती है। पंद्रह हज़ार होने का मतलब है कि एवरेज बात करें, जैसे अभी लगभग 200 दिख रहा है हर जोन में, ठीक है, 200 या 150 कर सकते हैं, तो लगभग 500-600 हो जाएगा। अब एएलपी का केवल इतना पोस्ट चलेगा, क्यों चलेगा? क्योंकि जैसे क्या है यहाँ पे कि जो पुराने ए एल पीज़ हैं अभी ज्वाइनिंग नहीं पाए हैं, ठीक है, तो जब वो ज्वाइन करेंगे तो ए एल पी संख्या बढ़ जाएगी वहाँ पे, तो इस वजह से अभी ज़्यादा वैकेंट नहीं रहेगा, तो मतलब फिर भी आपको उतना पोस्ट मिल जाएगा कि आप फाइट करके एक नौकरी ले सके। अब आप उम्मीद करें कि पिछले बार की तरह तीस हज़ार बत्तीस हज़ार आ जाए, तो ऐसा उम्मीद बहुत कम है, ठीक है। बाकी पोस्ट का भी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मैं निकाल ही दूंगा, जैसे हमेशा निकालता हूँ हर एक इन्फॉर्मेशन तो मैं निकाल दूंगा, लेकिन अभी मैं आपसे यही कहूँगा तीस बत्तीस ना मान करके चले, अभी आप यही मान के चले कि पंद्रह हज़ार तक आपके पोस्ट हो जाएंगे, ठीक है। पंद्रह हज़ार तक मैक्सिमम पॉसिबिलिटी दिख रही है, यानी कि लगभग लगभग इसके दो गुने पोस्ट और बढ़ जाएंगे, यानी टोटल पोस्ट अभी के तीन गुने हो जाएंगे। तो मैं तब भी यही कहा था, केवल आप अपने प्रिपरेशन पर फोकस करो, किसी कैंपेन से अगर मत पढ़ना, क्योंकि कैंपेन से केवल आपका टाइम बर्बाद होता है, बाकी कुछ नहीं होता। यूट्यूबर्स जो यूट्यूब माफिया है अपने फ़ायदा उठाते हैं और आपका ये नुकसान करते हैं, ठीक है। तो आप उनको फ़ायदा देने के बजाय अपने फ़ायदा करिए और अपने प्रिपरेशन में लग जाइए। जितनी वैकेंसी दे दिख रही है यहाँ पे उसका तीन गुना मानकर चलिए, यानी गोरखपुर में तिरालीस दिख रहा है तो गोरखपुर में 120, 130 के आसपास जाएगा, या हो सकता है गोरखपुर का बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, 300-400 भी हो जाए, ठीक है। तो ऐसा आप मान करके चलिए कि वैकेंसी तो हंड्रेड परसेंट श्योर बढ़ने वाली है और नोटिफिकेशन साफ साफ लिखा भी है कि वैकेंसी हम इंक्रीज़ भी कर सकते हैं, डिक्रीज़ भी कर सकते हैं सिचुएशन के अकॉर्डिंग। तो सिचुएशन साफ दिख रहा है कि इनकी पुरानी वैकेंसी अभी कंप्लीट नहीं हुई है, इसलिए इनके पास कंप्लीट डेटा नहीं है कि कितने पोस्ट पे इनको भर्ती करनी है। लेकिन अभी दवा है क्योंकि इलेक्शन होने वाला है और इलेक्शन से पहले अगर कोई वैकेंसी देंगे नहीं तो फिर वोट नहीं मिलेगा, ये रीज़न है। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि आप परेशान मत होना, ये जो पदों की संख्या है वो गलत है, गलत है, गलत है, ठीक है। अभी वही चीज़ कह रहा हूँ, ये गलत है और आपको मतलब बहुत ज़्यादा इजाफा देखने को मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं। इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ Good News, notification में वही बातें जो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो वही बातें सच में फ्रेंड्स हैं, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है, वैकेंसी बढ़ने वाली है। बाकी लोग मेरे बात को कॉपी कर ले बाद में कोई बात नहीं है, लेकिन अभी वैकेंसी बढ़ेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। रीज़न यही सब है कि पुरानी वैकेंसी पेंडिंग है और अभी इलेक्शन का टाइम है, इनको वैकेंसी देने का दबाव था। अगर ये वैकेंसी नहीं देते फिर इलेक्शन में थोड़ा सा इनको डर रहता। और बाकी आप लोग कहेंगे ट्विटर कैंपेन से दबाव पड़ेगा, तो कभी नहीं पड़ेगा, कभी नहीं पड़ेगा, कभी नहीं पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।